नमस्कार दोस्तों, हैप्पी Study Zone में आपका स्वागत है। और आज हम देखने वाले हैं latehar जिला के बारे में और latehar जिला से रिलेटेड जितने भी इन्फॉर्मेशन बन सकते हैं सारी की सारी इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज का सेशन और आज का सेशन हम स्टार्ट करते हैं सबसे पहले इसके लोकेशन से। तो ये रहा latehar का लोकेशन और किस प्रमंडल के अंतर्गत आता है, तो ये पलामू प्रमंडल के अंतर्गत आता है, जिसके अंतर्गत टोटल तीन जिले आते हैं। कौन कौन से तीन जिले हैं? गढ़वा, पलामू, latehar। ठीक है, अब यहाँ से हम बात करते हैं latehar से रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन है उसके बारे में। तो देखिए, सबसे पहले बात यह है कि latehar को प्रकृति की हृदय स्थली कहा जाता है। उसके बाद इसकी स्थापना कब हुई थी, यानी कि ये जिला कब बना था, तो याद रखिएगा चार अप्रैल, चार अप्रैल 2001 को ये जिला बना था। ठीक है, अगर हम क्षेत्रफल की बात करते हैं तो क्षेत्रफल कितना है, याद रखिएगा इसका क्षेत्रफल है 3660 किलोमीटर स्क्वायर। ठीक है, अगर जनसंख्या की बात करें तो इसकी जनसंख्या कितनी है, तो 7,26,978। ठीक है, अगर जनसंख्या घनत्व की बात करते हैं तो जनसंख्या घनत्व है 169। ठीक है, अगर लिंगानुपात की बात करें तो लिंगानुपात कितना है, नौ सौ सड़सठ इसका लिंगानुपात है, नौ सौ सड़सठ। ठीक है, उसके बाद अगर अनुमंडल की बात करते हैं तो टोटल दो अनुमंडल हैं। ये दो अनुमंडल कौन-कौन से हैं, तो देखिए पहला अनुमंडल है latehar और दूसरा कौन सा है, महुआ टांड़ है। ठीक है, उसके बाद अगर हम साक्षरता दर की बात करते हैं तो साक्षरता दर कितनी है, याद रखिएगा 59.51%। ठीक है, अगर विधानसभा क्षेत्र की बात करते हैं तो टोटल दो विधानसभा क्षेत्र हैं, एक latehar है और दूसरा मनिका है। उसके बाद संसदीय लोकसभा क्षेत्र की बात करते हैं तो कितना है, टोटल एक है और कौन सा है, चतरा है। ठीक है, याद रखिएगा। उसके बाद प्रमुख नदी की हम बात करते हैं जहाँ से होकर बहती है latehar से, तो दो नदियाँ इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, एक तो औरंगा नदी है और दूसरा उत्तरी कोयल नदी है। ये दो नदियाँ काफ़ी इंपॉर्टेंट है जो कि latehar से होकर बहती हैं। ठीक है, अगर हम कुछ पर्यटन स्थल की बात करते हैं तो बेतला नेशनल पार्क यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा फेमस है, जिसकी स्थापना कब हुई थी, उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में हुई थी। इसके अलावा सुगवा जलप्रपात, मिर्चैया जलप्रपात, घाघरी जलप्रपात और यहीं पर है बूढ़ा घाघ जलप्रपात जो कि काफ़ी ज़्यादा फेमस है क्योंकि सबसे ऊंची जलप्रपात यही है झारखंड का, याद रखिएगा बूढ़ा घाघ जलप्रपात। इसके अलावा बात करते हैं तो आपको घाघरी जलप्रपात देखने को मिलेगा, महुआ टाड़ अभ्यारण्य देखने को मिलेगा। नेतरहाट आवासीय विद्यालय भी कहाँ पर स्थित है, तो ये latehar में स्थित है। मंडल डैम भी आपको देखने को मिलेगा। साथ ही साथ यहाँ पर एक पिकनिक स्पॉट भी काफ़ी ज़्यादा फेमस है, केचकी। ठीक है, केचकी पिकनिक स्पॉट यहाँ पर काफ़ी फेमस है। इसके अलावा कुछ प्रमुख मेले की बात करते हैं तो एक मेला काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर इम्पोर्टेंट है, याद रखिएगा बरवाडीह का चपरी मेला। एक गर्म जलकुंड भी है यहाँ पर जो कि ताता पानी है, ताता पानी है, हालांकि तपात पानी एक अलग है जो कि कहाँ पर है, तो ये दुमका में है। तपात पानी दुमका में, लेकिन ताता पानी लातेहार में। कुछ प्रमुख जनजातियों के बारे में अगर हम बात करते हैं तो आपको देखने को मिलेगा चेरो जनजाति, राइट। उसके बाद खरवार जनजाति देखने को मिलेगा, उरांव जनजाति और बिराजा जनजाति आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। कुछ प्रमुख उद्योग की अगर हम बात करते हैं तो आपको देखने को मिलेगा सिकनी, कोलवरी, हिंडाल्को का स्मेल्टर प्लांट। उसके बाद बीड़ी उद्योग भी काफ़ी फेमस है लातेहार में, ठीक है। अगर हम बात करते हैं लातेहार के नेतरहाट की, तो नेतरहाट काफ़ी ज़्यादा फेमस है लातेहार में, क्योंकि इसको पहाड़ियों को मल्लिका कहा जाता है, छोटा नागपुर का रानी कहा जाता है। और झारखंड का सर्वाधिक ठंड भी कहाँ पड़ता है, तो झारखंड में सर्वाधिक ठंड नेतरहाट में पड़ता है। और सर्वाधिक वर्षा भी कहाँ पर होती है, तो ये नेतरहाट में होती है, ठीक है। इसके अलावा बात करते हैं जिला। अगर जिला आपसे पूछ ले कि सर्वाधिक बारिश कौन से जिला में होती है, तब तो नाम आएगा हजारीबाग, लेकिन स्थान की बात करें तब इसका नाम क्या आ जाएगा, तब इसका नाम आएगा नेतरहाट, जो लातेहार में है, राइट। उसके बाद अभी तुरंत हमने बताया था बूढ़ा घाघ जलप्रपात के बारे में, जो कि लातेहार में है और सबसे ऊंचा जलप्रपात है। लेकिन अगर दूसरा पूछ ले कि दूसरा सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है, तो याद रखिएगा ये हुंडरू जलप्रपात है, राइट। अच्छा, बूढ़ा घाघ जलप्रपात किस नदी पर है, तो उत्तरी कोयल नदी का एक सहायक नदी है गाइस, बूढ़ा घाघ नदी, इसी नदी के किनारे स्थित है। तो इतना इन्फॉर्मेशन आप यहाँ से याद रख सकते हैं। अब यहाँ से हम बात करते हैं लातेहार जिला से रिलेटेड इंपॉर्टेंट mcqs की। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, लातेहार जिला निम्न में से किस प्रमंडल के अंतर्गत आता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि पलामू प्रमंडल के अंतर्गत आता है। और इसके अंतर्गत टोटल तीन जिले आते हैं, पलामू, गढ़वा और लातेहार। अगर हम ऑप्शन नंबर बी की बात करते हैं तो संथाल परगना प्रमंडल के अंतर्गत टोटल छः जिले आते हैं और दक्षिणी छोटा नागपुर के अंतर्गत टोटल पाँच जिले। और बात करते हैं अगर कोल्हान प्रमंडल की तो टोटल तीन जिले आते हैं, राइट। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू की। लातेहार जिला की स्थापना कब की गई थी? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि चार अप्रैल 2001 को ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थ्री, लातेहार जिला किस जिले से विभाजित हुआ है? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि पलामू से अलग होकर बना था, तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर, लातेहार जिला का कुल क्षेत्रफल कितना है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि तीन हज़ार छः सौ साठ kilometre square, option number B इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फाइव, 2011 की जनगणना के अनुसार लातेहार जिला की कुल जनसंख्या कितनी है? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि सात लाख छब्बीस हज़ार नौ सौ अठहत्तर, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्स, 2011 की जनगणना के अनुसार लातेहार जिला का जनसंख्या घनत्व कितना है? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कितना है, एक सौ उनहत्तर है, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवन, 2011 की जनगणना के अनुसार लातेहार जिला का लिंगानुपात क्या है?
करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि नौ सौ सड़सठ है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एट, 2011 की जनगणना के अनुसार latehar जिले की साक्षरता दर क्या है? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि 59.51 परसेंट। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइन, latehar जिला के अंतर्गत कुल कितने अनुमंडल हैं? नौ का करेक्ट आंसर हो जाएगा टोटल दो अनुमंडल है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टेन, latehar जिला के अंतर्गत कुल कितने प्रखंड हैं? दस का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि टोटल नौ प्रखंड है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इलेवन, latehar जिला के अंतर्गत कुल कितने विधानसभा क्षेत्र हैं? ग्यारह का करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि टोटल दो विधानसभा क्षेत्र हैं। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, निम्न में से कौन सी नदी latehar जिले से होकर प्रवाहित नहीं होती है? तो बारह का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, दक्षिणी कोयल। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, झारखंड में प्रवाहित होने वाली निम्न में से किस प्रमुख नदी का उद्गम latehar जिला से होता है? थर्टीन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि दामोदर नदी का latehar टोरी से इसका उद्गम होता है। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, इनमें से कौन सा जलप्रपात latehar जिले में स्थित है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कांति, बूढ़ागाग और लोधा, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। उपरोक्त सारे के सारे जलप्रपात कहाँ पर हैं? तो ये latehar में है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, latehar का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान बेतला निम्न में से किस जिले में स्थित है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, latehar जिला में स्थित है। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, निम्न में से कौन सा एक प्रमुख धार्मिक स्थल latehar जिले में स्थित है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि उग्रतारा मंदिर ये latehar में स्थित है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, जिसका सही आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। इनमें से कौन सा एक प्रमुख पर्यटन स्थल latehar जिले में अवस्थित है? इसका सही आंसर आपको बताना है। पारसनाथ होगा, मलूटी होगा या बासुकीनाथ होगा या फिर नेतरहाट होगा। इसका सही आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। इस तरीके से आज का सेशन हमने कंप्लीट कर लिया है। अगर आपको सेशन पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आपको न्यू वीडियोज़ का नोटिफिकेशन बिल्कुल सही समय पर मिलता रहेगा। Thank you so much. जय हिंद।